नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में बात करेंगे bachchhan Pandey के छह दिनों के कलेक्शन के बारे में और the Kashmir Files के तेरह दिनों के कलेक्शन के बारे में, और आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई कर ली। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें विवेक अग्निहोत्री की फिल्म the Kashmir Files के बारे में, जिस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर अब लगभग दो हफ्ते कंप्लीट होने को आ चुके हैं। फिल्म ने जिस तरह पहले हफ्ते में दमदार कमाई की थी, उससे ज्यादा भयानक कलेक्शन इस फिल्म के दूसरे हफ्ते में रहे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मिथुन दा और अनुपम खेर की फिल्म the Kashmir Files ने अपने पहले हफ्ते में Worldwide Collection 106 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का किया था। वही दोस्तों इस फिल्म ने सिर्फ 11 दिनों के अंदर 206 करोड़ की भी कमाई कर ली थी। लेकिन बात करें फिल्म के बारहवें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो the Kashmir Files ने अपने बारहवें दिन Worldwide ग्रॉस Collection लगभग 11 करोड़ का किया। इसी के साथ दोस्तों 12 दिनों में the Kashmir Files का Worldwide ग्रॉस Collection हो चुका था 217 करोड़ रुपए। पर अब बात करें फिल्म के तेरहवें दिन के प्रेडिक्शन के बारे में, तो दोस्तों the Kashmir Files अपने तेरहवें दिन भी लगभग 10 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर सकती है। इसी के साथ दोस्तों the Kashmir Files का शुरुआती तेरह दिनों में Worldwide ग्रॉस Collection हो रहा है दो सौ सत्ताईस करोड़ का। बता दो दोस्तों फिल्म का बजट है सिर्फ 20 करोड़ रुपए और फिल्म ने दो सौ सत्ताईस करोड़ की कमाई कर ली, यानी कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। लेकिन दोस्तों अब अगर नजर डालें इस हफ्ते रिलीज हुई मेगा स्टार akshay kumar के फिल्म bachchhan Pandey के बारे में, तो दोस्तों bachchhan Pandey जिस फिल्म में दमदार एक्शन, शानदार कॉमेडी है और इस फिल्म में akshay kumar की एक्टिंग भी लाजवाब है। लेकिन दोस्तों अच्छी खासी फिल्म होने के बावजूद भी the Kashmir Files की वजह से bachchhan Pandey के जो Box Office Collection है वो काफी कम रहे, क्योंकि फिल्म को स्क्रीन भी कम मिली और फिल्म की जो पायरेसी है वो भी जमकर हुई, जिसके कारण bachchhan Pandey फिल्म ने जितनी उम्मीद थी उससे कम कलेक्शन किया है। जी हां दोस्तों, अगर बात करें डे वाइज कलेक्शन के बारे में, तो bachchhan Pandey फिल्म ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन किया तेरह करोड़ पच्चीस लाख रुपए, दूसरे दिन बारह करोड़, वही तीसरे दिन भी बारह करोड़। लेकिन फिल्म के कलेक्शन चौथे दिन से काफी ज्यादा डाउन हो गए और फिल्म ने चौथे दिन इंडिया नेट कलेक्शन चार करोड़ दस लाख रुपए का किया, वही पांचवें दिन तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों bachchhan Pandey का शुरुआती पांच दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 45 करोड़ का रहा, वही इंडिया ग्रॉस कलेक्शन चौपन करोड़ रुपए। बात करें ओवरसीज की, तो फिल्म ने शुरुआती पांच दिनों में ओवरसीज ग्रॉस कलेक्शन किया था चौदह करोड़ का। इसी के साथ दोस्तों bachchhan Pandey फिल्म का पांच दिनों में Worldwide ग्रॉस Collection अड़सठ करोड़ का रहा। अब बात करें फिल्म के छठे दिन के प्रेडिक्शन के बारे में, तो दोस्तों bachchhan Pandey फिल्म अपने छठे दिन Worldwide ग्रॉस Collection लगभग चार करोड़ का कर सकती है, यानी कि फिल्म का शुरुआती छह दिनों में जो Worldwide ग्रॉस Collection है वो हो रहा है लगभग 72 करोड़, यानी कि बहत्तर करोड़ का।
दोस्तों फिल्म काफ़ी बढ़िया है, अगर आपने bachchhan Pandey नहीं देखी तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस फिल्म को एक बार थिएटर में ज़रूर देखें। ये फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है। लेकिन अगर आप bachchhan Pandey और the Kashmir Files दोनों ही फिल्में देख चुके हैं तो इसमें से आपको बेस्ट फिल्म कौन सी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।